Holi आ गई है और ऐसे में चाट पकौड़ी ना बने ऐसा हो ही नहीं सकता। और आपको मिल जाए चटपटी चाट जो कि बहुत ही कम मेहनत के साथ बनाने के लिए हो तो आप कहेंगे झटपट से बना लें। तो आज मैं आपके लिए जो रेसिपी लेके आई हूँ, हम बनाने वाले हैं katori chaat. So hey guys, welcome back to my channel happy hours. तो कैसे हैं आप लोग? तो बिल्कुल मिनटों में बन जाने वाली कटोरी चाट बहुत ही कम मेहनत के साथ आज हम बनाने वाले हैं। तो चलिए फिर रेसिपी स्टार्ट करते हैं। कटोरी चाट बनाने के लिए मैंने एक बोल लिया है जिसमें मैं ले रही हूँ आधा कप मैदा। इस आधा कप मैदा से ही लगभग हम 20 से भी ज़्यादा कटोरियाँ बनाने वाले हैं चाट के लिए। तो देखिए कितना आधा कप मैदा ही आपके लिए काफ़ी ज़्यादा सफिशिएंट है। तो इसी के साथ हमको क्या करना है, एक चम्मच कॉर्नफ्लावर यानी कि अरारोट ऐड करना है। इससे क्या होता है, थोड़ा सा खस्तापन आ जाता है इसमें और टेस्ट का जो इसका टेक्सचर है और बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पीपन जो होता है वो हमको कटोरी में मिलता है। अब हम इसमें डालेंगे बिल्कुल थोड़ा सा नमक। यहाँ पे मैंने एक चौथाई चम्मच नमक इसमें ऐड किया है। आप अपने स्वाद के अनुसार इसको रखें, बहुत ज़्यादा नमक नहीं ऐड करेंगे क्योंकि हम जो स्टफिंग वगैरह इसमें सारी डालते हैं ना उसमें भी नमक ऐड होता है। थोड़ा सा यहाँ पे कलर के लिए मैं यहाँ पे हल्दी ऐड कर रही हूँ, इससे काफ़ी अच्छा कलर आ जाएगा। इसको हमको खस्ता बनाना है तो इसमें अब ऐड करेंगे दो चम्मच तेल। तो मैं यहाँ पे रिफाइंड ऑयल का यूज़ कर रही हूँ, आप चाहें तो घी का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। और अब इसमें हम थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करेंगे और इसका पेस्ट बना के हमको तैयार करना है। पेस्ट की थिकनेस कितनी होनी चाहिए, इतना अभी आपको एकदम से ज़्यादा पानी नहीं डालना है, थोड़ा-थोड़ा करके ग्रेजुअली पानी को इंक्रीज़ करेंगे। अगर आप एक साथ ज़्यादा पानी डाल देंगे तो बैटर जो है पतला हो जाएगा। एक विस्कर की मदद से आपको अच्छे से फेंटते हुए एकदम लम्प फ्री ऐसा मिक्सचर बना के तैयार करना है। यहाँ पे आप कंसिस्टेंसी देख सकते हैं किस तरह की है, एकदम गाढ़ा भी नहीं है और बिल्कुल फ्लोरी भी नहीं है। एक स्पून की मदद से मैं यहाँ पे आपको चेक करके बताती हूँ। ये देखिए, एक स्पून हमने लिया, इसको डिप किया और आप यहाँ पे पीछे देखिए इस तरह की कोटिंग, मोटी अच्छी थिक लेयर की कोटिंग आपकी इसके ऊपर होनी चाहिए। ऐसा ही बैटर हमको बना के तैयार करना है। देख सकते हैं आप कोटिंग कैसी थिकनेस वाली है, ऐसी ही थिक कोटिंग हमको चाहिए। तो ये रेडी हो गया, इसको साइड रखते हैं। अब मैंने एक बोल ले लिया है जिसमें ऐड करेंगे दो बॉयल आलू, जिसको मैंने इस तरह से कट कर लिया। आप बारीक या पतला जैसा भी आपको कट करना है कट कर सकते हैं, लेकिन ग्रेट करके आलू को ऐड नहीं करेंगे। साथ ही साथ मैंने बॉयल किए हुए छोले, यानी कि वाइट वाले जो छोले होते हैं ना, वो लिए हैं। आप चाहें तो काले चने भी ऐड कर सकते हैं। इसको और भी कलरफुल बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक टमाटर को छोटा-छोटा इस तरह से चॉप कर लिया है। आप चाहें तो इसमें खीरा भी ऐड कर सकते हैं, वो भी काफ़ी ज़्यादा टेस्टी लगता है। साथ ही साथ एक प्याज को मैंने इसी तरह से छोटा-छोटा चॉप करके इस पर ऐड किया है। अगर आप प्याज नहीं खाते हैं तो अवॉइड कर सकते हैं इसको। इसके साथ साथ आप इसमें और भी इंग्रेडिएंट्स या जैसे कि स्प्राउट्स को भी ऐड कर सकते हैं, यानी कि अंकुरित दालें जो हैं उनको भी डाल सकते हैं। यहाँ पे मैं बिल्कुल थोड़ा सा नमक ऐड कर रही हूँ। साथ ही मैं इसमें एक चौथाई चम्मच मैं यहाँ पे लाल मिर्च पाउडर ऐड कर रही हूँ। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसको कम और ज़्यादा कर सकते हैं।
और यहाँ पे जाएगा लगभग एक चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर, जिसको मैंने दरदरा पीसा हुआ है, बहुत बारीक नहीं किया, इससे फ्लेवर काफ़ी अच्छा आएगा। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और ये हमारी फीलिंग्स जो है बनके बिल्कुल तैयार है। अब आगे का प्रोसेस करते हैं, इसको साइड रख देंगे। अब मैंने ये करछी ले ली है, आप करछी, कटोरी या ग्लास कुछ भी ले सकते हैं। कोई भी गहरी चीज़ जिसमें अच्छे से कटोरी की शेप आ जाए तो उसको भी यूज़ कर सकते हैं, चाहे कटोरी लीजिए या इस तरह की कलछी ले लीजिए। अब हमको क्या करना है, इस कलछी को हमको थोड़ा सा गर्म करना है, तो ऑयल में ही रख देते हैं जिससे ये थोड़ा सा गर्म हो जाएगा। तो बस कुछ सेकंड के लिए ही मैंने इसको इस तरह से ऑयल में डिप किया और इसको रिमूव कर लिया। अब आपको लेना है एक टिश्यू पेपर और जो जितना भी एक्स्ट्रा ऑयल इसके ऊपर लगा हुआ है ना उसको क्लीन कर लेना है। इस तरह से क्या होगा, एक लेयर जो है ऑयल की इसके ऊपर बन भी गई है और थोड़ा सा ये गर्म भी हो गया है। एक्स्ट्रा ऑयल हटाना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वरना ये लेयर जो है इसके ऊपर चिपकेगी नहीं। अब हमारा बैटर लेंगे, करछी को अच्छे से डिप करना है कुछ सेकंड के लिए ताकि एक बढ़िया लेयर इसके ऊपर बन जाए। ये देखिए कितनी बढ़िया लेयर बनी। बस इसको ऑयल में डाल दीजिए और इसी तरह से आपको करछी को लगभग एक मिनट के लिए रखना है। और बस एक ही मिनट में आपको क्या करना है, एक नाइफ़ की मदद से इस तरह से इसको रिमूव कर सकते हैं। थोड़ा सा जल्दी ये प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा। पहली एक और दो कटोरियाँ आपकी ख़राब हो सकती हैं, यानी कि थोड़ी सी चिपक सकती हैं, क्योंकि क्या होता है ना, एक फ़्लो नहीं आता। जैसे आप डोसा भी बनाते होंगे तो पहला क्या होता है, पहला डोसा तवे पे चिपकता ही चिपकता है, है ना। तो एक आधी कटोरी आपके साथ ऐसा हो सकता है कि पहले थोड़ा सा आपको कहीं से चिपक जाए, तो बिल्कुल भी घबराना नहीं है, क्योंकि ये हमेशा प्रोसेस में होता है। और जैसे ही आप एक दो और बनाना स्टार्ट करेंगे ना, तो वो आपस में जब अपने आप ही रिलीज़ होने लग जाएगी। करछी में जब भी आप कटोरी को फ्राई करेंगे तो आपको ये देखना है कि करछी के अंदर भी ऑयल भरा होना चाहिए। देख सकते हैं आप, ये जो मैंने दूसरी वाली कटोरी करछी में रखी हुई है ना, इसमें अंदर मैंने ऑयल भरा हुआ है। तो इसको पहले रिमूव करके साइड करते हैं। और इस तरह से क्या होगा, ऊपर से जब सेक आएगा तो जब नीचे की कटोरी है वो अच्छे से रिमूव हो जाएगी। तो आपको बहुत ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है और आपकी कटोरी फटेगी भी नहीं। और बस बड़े आराम से इस तरह से देखिए रिमूव हो जाएगी। ये देखिए कितनी परफेक्ट अब आपकी कटोरियाँ बननी स्टार्ट हो गई है। वापस से अब हमको क्या करना है, इसको ऑयल को रिमूव करना है, बेसन में कलछी को डिप करना है, एक मिनट के लिए इसी तरह से होल्ड करना है। और जैसे ही कलछी कटोरी को छोड़ दे, आपको अच्छे से कटोरी के अंदर भर भर के ऑयल को फ्राई करना है, ताकि जो अंदर वाली लेयर है ना, जो डीप वाला पोर्शन है, वो अच्छे से क्रिस्पी हो जाए। तो बस एक नाइफ़ की हेल्प से मैं जल्दी जल्दी इन्हें रिमूव कर रही हूँ ताकि अच्छे से पक जाए। और बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लेता है ये फ्राई होने में। आपको इसको मीडियम टू लो फ्लेम पे ही फ्राई करना है, अदरवाइज़ अगर आप हाई फ्लेम पे फ्राई करेंगे ना तो ये अच्छी नहीं बनती है और क्रिस्पी नहीं होती है। देखिए कितनी बढ़िया अब हमारी कटोरियाँ बनके तैयार हो रही है।
तो इसी तरह
ऐसे सभी कटोरियों को पहले बना के तैयार करके रखेंगे। आप चाहें तो ये प्रोसेस ना छोटी Holi वाले दिन भी कर सकते हैं और बड़ी Holi पे आराम से इन चीज़ों को सर्व कर सकते हैं, तो कोई टेंशन वाली बात ही नहीं है। तो इन सभी को मैंने बना के तैयार कर लिया है।
और
इतने बैटर से लगभग 25 से 26 मेरी कटोरियाँ जो हैं बन के तैयार हुई हैं और देखिए बिल्कुल परफेक्ट है, बिल्कुल खस्ता है। ये देखिए कितनी ज़्यादा खस्ता और बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी है।
और इसी तरह से आप इनको बना लीजिए पहले और अब आगे का प्रोसेस करते हैं।
तो चलिए
चलिए अब रेडी कर लेते हैं हमारी फाइनल katori chaat. तो यहाँ पे मैंने तीन कटोरियाँ ले ली हैं। आप सर्विंग के लिए एक सिंगल सिंगल जो हलवा प्लेट होती है या कटोरियाँ होती है वो ले सकते हैं। हमको क्या करना है, जो हमने स्टफिंग बना के तैयार की थी ना, आलू और सारी चीज़ें ऐड करके छोले एंड ऑल, वो सबको हम इसमें कटोरी में बहुत अच्छे से फिल कर देंगे क्योंकि बहुत ही ज़्यादा अच्छा फ्लेवर इसका आता है। तो सारी कटोरियों में पहले हमको इसको फिल कर लेना है। अब हम इसके ऊपर लगाएंगे दही। तो मैंने यहाँ पे अच्छे से फेंटा हुआ अच्छी थिकनेस वाला दही लिया है ताकि इसका फ्लेवर काफ़ी अच्छा आए, तो इसको भी ऐड कर देंगे। साथ ही साथ इसमें जाएगी अब गुड़ और इमली की खट्टी मीठी चटनी। अगर आपको हलवाई स्टाइल गुड़ imli ki chutney बनानी देखनी है जिसको आप लंबे टाइम के लिए स्टोर करके रख सकते हैं, तो आप ऊपर आई बटन पे क्लिक करके देख सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी ये चटनी बनती है। जब भी आप बनाएंगे ना, हाथ चाट चाट के सब इसको खाएंगे। तो यहाँ पे मैंने चटनी भी ऐड कर दी है। अब आती है बारी हरी चटनी की। तो यहाँ पे थोड़ी सी हरी चटनी भी ऐड कर देते हैं। हरी चटनी मैं बिल्कुल सिंपल वे में बनाती हूँ। हरा धनिया लेना है, थोड़ी सी हरी मिर्च लेनी है और कुछ पत्तियाँ आप पुदीने की डाल दीजिए और बहुत ही परफेक्ट ये चटनी आपकी बनके तैयार हो जाएगी। नमक मैं इसमें बिल्कुल भी ऐड नहीं करती हूँ, अदरवाइज़ क्या होता है ना, इसका जो पानी है बहुत ज़्यादा बन जाता है, तो मुझे थिकनेस के साथ इसको चाहिए होती है, तो इसमें मैं पानी ऐड नहीं करती हूँ। ऊपर से थोड़ा सा हम यहाँ पे सेव डाल देते हैं। तो आप चाहें तो आलू भुजिया होती है ना, उसको भी ऐड कर सकते हैं। गार्निशिंग के लिए काफ़ी लोग जो होते हैं ना, आ, जो अनार के दाने होते हैं वो भी ऐड करते हैं। तो जितना जो चीज़ें आपके पास इजीली अवेलेबल हो जाए वो ऐड कीजिए। थोड़ा सा मैंने भुना हुआ जीरा पाउडर ऊपर से डाल दिया है जो कि बहुत ही ज़्यादा टेस्ट अच्छा देता है। और बस छोटे-छोटे टमाटर के साथ मैंने इसको कर दिया और भी गार्निश, ताकि ये बहुत ज़्यादा अच्छा कलरफुल दिखे। और हमारी परफेक्ट katori chaat जो है बनके बिल्कुल रेडी है। आप इस holi पे बिल्कुल भी मिस नहीं कीजिएगा इसे, झटपट से बनाइए और सबको खिलाइए, सबका दिल खुश हो जाएगा इसको देख के। तो यहाँ पे ये बिल्कुल परफेक्टली रेडी है। I hope आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें फ्रेंड्स और फैमिली के साथ।
और चैनल।
चैनल पे अगर आप मेरे नए हैं तो जल्दी से कर दीजिए चैनल को सब्सक्राइब और एंजॉय करिए बढ़िया बढ़िया रेसिपीज़ को। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट टाइम happy hours में नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching.